नमस्कार आप सभी साथियों को, मेरा नाम है मिस्टर सी के करण। देखिए, हम डिस्कस करने जा रहे हैं यूपी supplementary budget के बारे में, यूपी supplementary budget 2022-23 के बारे में। सबसे पहले समझिए ये supplementary budget होता क्या है। supplementary budget का मतलब है सप्लीमेंट्स। सप्लीमेंट्स का मतलब क्या है? बजट में ऊपर से और ग्रांट्स एक्सेप्ट किया जाना चाहिए। सपोज कीजिए आपने बजट अपना पेश किया सौ रुपये का और सौ रुपये से ज़्यादा एक सौ पच्चीस रुपये खर्च हो गए आपके, तो जो पच्चीस रुपये अतिरिक्त जो खर्च हुए हैं या होने वाले हैं वो आप अनुमान करके फिर से एक बजट पेश करते हैं विधानसभा में या पार्लियामेंट में। तो राज्य सरकार विधानसभा में करेगी और केंद्र सरकार कहाँ करेगी? पार्लियामेंट में करेगी। तो इसे ही supplementary budget हम कहते हैं और इसमें प्रोविजन आर्टिकल्स में किए गए हैं। केंद्र स्तर पे आप पार्लियामेंट में देखेंगे तो इसका उल्लेख किया गया है 115, 116 आर्टिकल्स में, और राज्य स्तर पे आप देखेंगे तो दो सौ, दो सौ चार और 205 आर्टिकल में इसका उल्लेख किया गया है। अब सवाल है कि अभी यूपी में supplementary budget पेश करने की आवश्यकता क्यों पड़ गई है एकाएक, और उसका पूरा खाका आपको डिस्कस करना पड़ेगा। तो एग्जाम में जब भी इस तरह के क्वेश्चंस डिस्कस किए जाते हैं तो पहले एक फॉर्मेट बनाया जाता है, क्या हमें डिस्कस करना है। तो देखिए वो फॉर्मेट मैंने आपके लिए पीछे रखा हुआ है, उसी फॉर्मेट के अनुसार हम पहले आपसे डिस्कस करेंगे। तो यूपी में जो अभी डेवलपमेंट का एक नया होड़ चल रहा है उसमें अतिरिक्त बजट पेश करना ही था, लग भी रहा था कि इससे ज़्यादा का बजट आ जाएगा। तो इंडस्ट्रियलाइजेशंस को हवा दे रही है सरकार बहुत ज़्यादा, अर्बनाइजेशंस को भी बहुत ज़्यादा, प्लानिंग <coughs> प्लानिंग को भी बृहत बृहत स्तर पे कर रही है, इन्वेस्टर्स को भी बुला रही है, उसका भी सबमिट कर रही है। तो इन सब कार्य के लिए अतिरिक्त बजट की आवश्यकता तो होनी ही चाहिए। पहले प्लानिंग हो सकता है नहीं हुई होगी, एकाएक प्लानिंग हो गई और फिर से बजट का अनुमान गड़बड़ा गया, तो फिर से एक supplementary budget पेश करने की आवश्यकता पड़ गई। अब देखिए मुख्य चीज़ें इसमें क्या-क्या है शामिल जो आपको करनी चाहिए। <clears throat> देखिए इसका संदर्भ क्या है, दोनों ही मीडियम में है, जो लोग इंग्लिश वाले हैं इंग्लिश वाले को देख लेंगे। संदर्भ, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में शहरीकरण, जिसको हम कहते हैं अर्बनाइजेशन, औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन और धार्मिक विरासत स्थल जो हमारे रिलीजियस रिलीजियस हेरिटेज प्लेस है, उनको डेवलप करने के लिए विधानसभा ने तैंतीस लाख छिहत्तर हज़ार नौ सौ चौवन लाख रुपए का पूरक बजट पेश किया है। तो ये जो फिगर है इसको थोड़ा मेंशन कर लीजिएगा, ये लाख रुपए का पूरक बजट पेश किया गया।
दूसरा है, इसमें अहम मुद्दा है कि सरकार ने अपने राज्य में इन्वेस्टर्स का फ्लो बढ़ाने के लिए एक समिट का आयोजन किया है, जो इसी जनवरी या फरवरी में समिट होने वाला है। उत्तर प्रदेश को फिर से ब्रांड बनाने के यूपी सरकार के प्रयासों का एक हिस्सा कह सकते हैं। यानी यूपी सरकार, आप समझ ही रहे हैं, डेवलपमेंट के मुद्दे पे आगे जा रही है, बहुत आगे हो रही है और विदेशों से इन्वेस्टर्स को, बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को इन्वाइट करती है ताकि हमारे राज्य में इन्वेस्टमेंट बढ़ जाए और इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा तो आप जानते ही हैं बेरोजगारी कम होती है, डेवलपमेंट विकास होता है, पर कैपिटा इनकम बढ़ता है और राज्य का स्वास्थ्य सुधर जाता है इकोनॉमिक लेवल पे। तो संसदीय कार्य मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए इतना लाख जो हमने मेंशन किया है लाख रुपए के पूरक अनुदान की मांग की है। ये ग्रांट्स होते हैं, यानी सप्लीमेंट्री, यानी बजट के अतिरिक्त जो बजट आपने पहले पेश किया था उसके अतिरिक्त हम सप्लीमेंट्स की बात करते हैं। अब जरा देखिए, आप जानते ही हैं इसमें राजस्व खाता में तेरह लाख पचहत्तर हजार छः सौ चौरासी लाख रुपए और पूंजी खाता में बीस लाख एक हजार दो सौ सत्तर लाख रुपए शामिल हैं। दोनों को मिला दीजिए तो वो फिगर आ जाएगा। अब आप जानते हैं कि सरकार के लिए संपत्ति बनाने के लिए किए गए व्यय को पूंजीगत व्यय कहते हैं, जो पूंजीगत खाते से निकलता है। किसी संगठन सरकार की गतिविधियों के नियमित संचालन के लिए जो व्यय होता है वो राजस्व खाते पे भारी होता है, या राजस्व खाते में जो है, जैसे सरकारी संगठन को चलाना है, किसी को वेतन देना है, या फिर सरकारी काम जो भी हमारी लायबिलिटी होती है उससे हम राजस्व खाते से निकाल के उसको हम व्यय करते हैं। अब देखिए संवैधानिक प्रावधान क्या है। बजट सत्र के दौरान जिस राशि के लिए संसदीय स्वीकृति पहले ही प्राप्त कर ली गई थी उससे अधिक सरकारी व्यय के लिए अनुदान की अनुपूरक मांग है। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि बजट तो एक नॉर्मल जो होता है वो पेश किया जाए, लेकिन बजट से ज़्यादा अगर आपका व्यय हो गया है तो इसी को हम अतिरिक्त बजट में सप्लीमेंट्री डिमांड करते हैं, उसी को supplementary budget हम कहते हैं। वही एक्सेस यहाँ पे आप कर सकते हैं। भारत के संविधान में पूरक, अतिरिक्त, अतिरिक्त अनुदान, vote on account, vote of credit और असाधारण अनुदान का उल्लेख किया गया है। तो आप देखेंगे सेंट्रल स्तर पे पार्लियामेंट में आप <laughs> दो हज़ार सॉरी एक सौ पंद्रह और एक सौ सोलह आर्टिकल्स में विस्तार से अगर आप देखेंगे तो उसमें इन सारे बजट की चर्चा की गई है। बस यही जो बजट पेश किया उसके अतिरिक्त ये सभी वर्ड जो आपको एक्सेस जो बजट होता है या वोट ऑन अकाउंट होता है या वोट ऑन क्रेडिट होता है, सब ये एक्स्ट्रा लायबिलिटी ही होती है, एक्स्ट्रा बजट ही होता है जो पहले स्वीकृत किए गए बजट के अतिरिक्त होता है। इनमें इन सारे बजट का उल्लेख किया गया है। तो अभी मैं अलग से आपको एक बार डिस्कस कर दूंगा, लेकिन ये सब ऐसे समझिए अतिरिक्त बजट ही है।
अब देखिए नेक्स्ट, अनुच्छेद 2005 जो राज्य का अनुच्छेद है विधानसभा के अनुरूप पूरक अतिरिक्त या अतिरिक्त अनुदान की की व्यवस्था करता है। इसमें राज्यपाल यदि अनुच्छेद 2004 के प्रावधानों के अनुसार बनाए गए किसी भी कानून द्वारा अधिकृत राशि को चालू वित्तीय वर्ष के किसी विशेष सेवा के लिए खर्च करने के लिए उस वर्ष के प्रायोजनों के लिए अपर्याप्त पाया जाता है, या जब चालू वित्तीय वर्ष के दौरान आवश्यकता उत्पन्न हुई उस वर्ष के वार्षिक वित्तीय विवरण में शामिल नहीं की गई किसी नई सेवा पर पूरक या अतिरिक्त व्यय के लिए। तो यही मैंने जो आपको कहा है कि अगर बजट पेश हो चुका है और बजट पेश होने के बाद अगर राज्य सरकार को लगता है कि नहीं हमारा व्यय बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो आर्टिकल 2004 में इन सब प्रावधानों को किया गया है, जिसे 2005 में एक्सेप्ट कर दिया जाता है। <clears throat> आर्टिकल। अब देखिए अपनाई जाने वाली प्रक्रिया, जब विधानसभा द्वारा अधिकृत अनुदान आवश्यक व्यय से कम हो जाता है तो पूरक या अतिरिक्त अनुदानों के लिए विधानसभा के समक्ष एक अनुमान प्रस्तुत किया जाता है। सपोज कीजिए कि आपका पैसा खत्म हो गया और पैसा खत्म हुआ जो सरकार से मिला था वो पैसा आपका बजट में जो अप्रूव किया गया था वो खत्म हो गया। अब आगे कितना आपका खर्च होने वाला है, यानी कितना है, एक अनुमान लगा के आप फिर से एक बजट पेश करते हैं विधानसभा में। ये अनुदान वित्तीय वर्ष की समाप्ति से पहले विधानसभा द्वारा प्रस्तुत और पारित किए जाते हैं। समझ लीजिए फाइनेंशियल ईयर आपका कब से कब चलता है, यानी मार्च से अप्रैल तक। आप मार्च से मार्च मान लीजिए मार्च से फरवरी का जो होता है ये फाइनेंशियल ईयर कहा जाता है। इसी में इस बजट को पेश कर देना है। ये नहीं कि फाइनेंशियल ईयर खत्म हो गया और फिर बाद में आप कह रहे हैं कि नहीं मुझे चाहिए, तो वो फिर नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में चला जाएगा, यानी उसी फाइनेंशियल ईयर में आपको इस बजट को पेश कर देना होता है। जब वास्तविक व्यय विधानसभा के स्वीकृत अनुदान से अधिक हो जाता है तो राज्य सरकार अतिरिक्त अनुदान की मांग प्रस्तुत करती है। वही चीज यहाँ लिखा हुआ है दोबारा। नेक्स्ट, अतिरिक्त अनुदान की मांग वास्तविक व्यय होने के बाद की जाती है और उस वित्तीय वर्ष की समाप्ति के बाद विधानसभा में प्रस्तुत की जाती है। अतिरिक्त जो अनुदान की मांग की जाती है ये तब की जाती है जो आपको पहला पहले पैसा मिला था, यानी बजट में जो अनुमान जो आपको रिलीज किया गया था फंड, वो कंप्लीट आपका खर्च हो चुका है, फिर आप इसको विधानसभा में प्रस्तुत की जाए, ये लिखा गया है इसमें। अब देखिए यूपी के पूरक बजट, यूपी के मुख्य जो बजट है वो क्या क्या चीज़ें हैं और किन चीज़ों पे जोर दिया गया है, 2022-23 के प्रमुख बिंदु में आपको समझाना पड़ेगा। शहरी बुनियादी ढांचा, औद्योगिक केंद्र, बिजली क्षेत्र के विकास पर जोर दिया गया है। शहरी बुनियादी ढांचा का मतलब होता है कि कंप्लीट अर्बनाइजेशन कीजिए, जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं वे पूरे शहर को मिलना चाहिए और सैनिटेशन का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए।
औद्योगिक केंद्र बिजली क्षेत्र के विकास पर जोर दिया गया है। अगर एनर्जी क्राइसिस है किसी भी एरिया में यूपी में, तो उसको दूर करने के लिए सरकार प्रयत्न करेगी। औद्योगिक केंद्रों की स्थापना के लिए भी और इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए भी प्रयास करेगी। <laughs> तो आपको अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन और एनर्जी क्राइसिस पे थोड़ा सा जोर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। जहाँ तक अनुपूरक बजट में आवंटन का संबंध है, वो शहरी बुनियादी ढांचे के विकास पर बल देने और युवाओं की विभिन्न योजनाओं के लिए धन उपलब्ध कराने पर संकेत देते हैं। दूसरा है कि तैंतीस हजार सात सौ उनहत्तर करोड़ रुपए के कॉपर्स में चौदह हजार करोड़ रुपए नई योजनाओं के लिए आवंटित किए गए हैं। यहाँ पे थोड़ा सा आप देखिएगा, इसको बढ़ा लीजिएगा, नाइन फाइव समथिंग आंकड़ा है जो मैंने आपको पहले बताया है। तो इस इतना जो अलॉटमेंट था उसमें चौदह हज़ार करोड़ नई योजनाओं के लिए आवंटित किए गए हैं। चौदह हज़ार करोड़ इसमें नई योजनाओं के लिए आवंटित किए गए हैं। अगले वर्ष फरवरी में होने वाले यूपी ग्लोबल इन्वेस्ट फरवरी में होने वाले यूपी ग्लोबल ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट के आयोजन के लिए दो सौ छियानवे दशमलव फाइव सिक्स करोड़ रुपए का प्रस्ताव रखा गया है। तो याद रखिएगा, इसको थोड़ा मेंशन कर दीजिएगा, राउंड में ही कर दीजिएगा। दो सौ छियानवे टू नाइन सिक्स करोड़ रुपए का प्रस्ताव किया गया है, जो अभी ग्लोबल इन्वेस्ट इन्वेस्टर्स समिट होगा। ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट का मतलब है पूरी दुनिया से यूपी में एक समिट का आयोजन किया जाएगा, जिसमें बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट आएंगे, देखेंगे यूपी के किस क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और कौन सा क्षेत्र हमारे फायदे के लिए होगा। तो ये तभी होता है जब हम मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति उस इंडस्ट्रियलिस्ट को कर दें, सर्विसेज बहुत अच्छा कर दें, तभी इन्वेस्टमेंट किसी भी क्षेत्र का बढ़ता है। पूरक बजट में ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट के लिए कॉपर्स के साथ सरकार ने कहा है इसका राज्य में वन ट्रिलियन अर्थव्यवस्था का निर्माण करना है। यानी ये जो अभी समिट किया जा रहा है ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट्स, उसका लक्ष्य क्या है कि हम अपनी अर्थव्यवस्था को एक ट्रिलियन अर्थव्यवस्था पर, एक ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था पर ले जाएं। यानी मुख्य उद्देश्य इसका ये है। इसके लिए सरकार को मार्गदर्शन करने के लिए नियुक्त परामर्श एजेंसी को चौदह दशमलव पैंतीस करोड़ रुपए की प्रतिपूर्ति के लिए प्रावधान किया गया है। लगभग अगर मैं कहूँ तो चौदह करोड़ रुपया हमने एक ऐसे परामर्श दाता को दिया है, एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस को दिया है जो कहेंगे कि भाई कैसे हो सकता है वन ट्रिलियन अर्थव्यवस्था। समझ रहे हैं ना? जैसे आप तो सीधे कह दिए कि वन वन ट्रिलियन अर्थव्यवस्था हमारा करना है, लेकिन कैसे, क्या रोड मैप होगा भाई? इसके लिए कोई इकोनॉमिस्ट हायर करेंगे या कोई ऑर्गेनाइजेशन इस पर काम करेगा या कोई आप ऐसा कमेटी बनाएंगे, तो इसके लिए भी चौदह दशमलव पैंतीस करोड़ रुपया की आवश्यकता है।
विभिन्न मांगे जरा देखिए। प्रमुख आवंटन में लगभग चौदह हजार नौ सौ बाईस दशमलव चौवालीस करोड़ नए प्रमुखों के तहत निर्धारित किया गया है। राज्य सरकार के पूरक बजट में केंद्र द्वारा प्रायोजित योजनाओं में केंद्र के हिस्से के रूप में प्राप्त होने वाली दो हज़ार आठ सौ छियासी करोड़ की राशि शामिल है। राज्य सरकार के पूरक बजट जो हुआ था, केंद्र द्वारा प्रायोजित योजनाओं में केंद्र के हिस्से के रूप में प्राप्त होने वाले इतना करोड़ की राशि शामिल है, यानी ये पहले से शामिल है। राज्य सरकार ने नए शहरों के एकीकृत और समेकित विकास के लिए रुपये चार हजार करोड़ की मांग की है। यानी शहरों के लिए जो अर्बनाइजेशन आप कर रहे हैं उसके लिए चार हजार चार हजार करोड़ रुपए की मांग की है। इसका उपयोग बुनियादी ढांचे और नए शहरों के समग्र विकास के लिए किया जाएगा। पूरक बजट में स्मार्ट सिटी मिशन के लिए आठ सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। स्मार्ट सिटी आप मिशन समझते ही हैं, यानी स्मार्ट सिटी का मतलब है जैसे आपका फ़ोन स्मार्ट होता है उसी तरह स्मार्ट सिटी का मतलब है अगर आप उस सिटी में प्रवेश करें तो आपको बहुत अच्छा फील हो, हर जगह आपको वाईफाई वाईफाई की सुविधा मिल जाए, हर जगह सैनिटेशन, चौड़ी चौड़ी सड़कें हों, लाइट्स, एनर्जी क्राइसिस का कोई समस्या नहीं हो। तो ये इन सारे बेसिक सुविधाओं को अगर आप नगर में बहुत अच्छा कर देते हैं तो स्मार्ट सिटी के रूप में वो तब्दील हो जाता है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट मेन इसमें शामिल होता है स्मार्ट सिटी में। औद्योगिक पार्कों और औद्योगिक केंद्रों के विकास के लिए निजी निवेशकों को ऋण देने के लिए विभिन्न औद्योगिक विकास प्राधिकरण को अठा आठ हजार करोड़ रुपए की राशि दी है। हमारे यहाँ इंडस्ट्रियल पार्क का मतलब होता है कि इंडस्ट्रियल पार्क बनाइए या इंडस्ट्रियल हब हब बनाइए, वहाँ पे हर चीज़ का व्यवस्था कीजिए, रोड का व्यवस्था व्यवस्था कर दीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर दीजिए, बैंक की सुविधा दे दीजिए, फाइनेंस सेक्टर का डेवलपमेंट कर दीजिए, यानी सेकेंडरी सेक्टर को डेवलप करने के लिए सर्विस सेक्टर पूरा स्ट्रांग कर दीजिए और इस स्ट्रांग करने के लिए आठ हज़ार करोड़ रुपए की मांग होगी। तो ये औद्योगिक केंद्र के विकास के लिए है। औद्योगिक पार्क स्थापित करने में निवेश करने वाले निवेशकों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए तीन सौ करोड़ रुपए का कोष आवंटित किया जाएगा। अब किया जाएगा, जबकि अन्य एक सौ करोड़ रुपए स्टार्टअप की स्थापना से प्रोत्साहन की ओर जाएंगे। प्रदेश को ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने के लिए ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट 2023 के आयोजक के लिए पहले ही मैंने कहा कि दो सौ छियानवे करोड़ रुपए की मांग की गई है। तो पहले ही मैंने इसके बारे में चर्चा आपसे किया है कि ये इतने करोड़ रुपए की डिमांड की गई है। ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक रोड मैप तैयार करने के लिए मैंने आपको कहा कि जो एक सलाहकार नियुक्त किए जाएंगे, ये रिपिटेशन है फिर से। अब जरा देखिए, यूपीपीसीएल के पीसीएल की बिजली वितरण कंपनियों द्वारा किए गए नुकसान के वित्त पोषण के लिए तीन हजार सात तीन हजार सात करोड़ सहित लगभग पाँच हजार करोड़ रुपए की राशि इसमें शामिल है। बिजली बिजली वितरण करने वाली कंपनियां भी जो हैं वो भी काफ़ी घाटे में हैं, तो उनके वित्त पोषण के लिए भी इतना पाँच हजार करोड़ रुपए की राशि आवंटित है। रुपीज एक हजार करोड़ रुपए विद्युत नियामक प्राधिकरण द्वारा अनुमोदित सब्सिडी प्रदान करने के लिए, तो एक हजार करोड़ रुपए राज्य विद्युत नियामक प्राधिकरण द्वारा अनुमोदित सब्सिडी प्रदान करने के लिए, जिसमें एक हज़ार करोड़ रुपया तो सब्सिडी है, समझ लीजिए ऐसे। निजी नलकूप उपभोक्ताओं के लिए एक जनवरी 2022 से प्रभावी टैरिफ पर 50 प्रतिशत छूट प्रदान करने के लिए यूपीपीसीसीएल को 1250 करोड़ रुपया। तो अगर मैं आपसे कर रहा हूँ कोई ऐसा मिशन है आपका, कोई ऐसा प्रोग्राम है आपका जिसमें आप सब्सिडाइज रेट में एग्रीकल्चर को बहुत अच्छा करने के लिए कुछ सब्सिडाइज करते हैं, तो अल्टीमेटली किसी न किसी पे भार होता है, तो उसकी पूर्ति के लिए सरकार को फिर आगे होना पड़ेगा। तो इसके लिए यूपीपीसीएल को 1250 करोड़ रुपया आवंटित किया जाएगा। फिर प्रयागराज में आप जानते हैं महाकुंभ मेला 2025 को आयोजित होने वाला है, इसके लिए भी फंड चाहिए, तो 521.55 करोड़ रुपया इस महाकुंभ जो प्रयागराज में होगा उसके लिए अलॉट किया जा रहा है। राज्य में आने वाले महीनों में जी ट्वेंटी बैठकें आयोजित करने के लिए ट्वेंटी करोड़ रुपए की मांग की गई है। बीस करोड़ रुपया जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन है उसके लिए किया गया है। और आप जानते हैं ये उत्तर प्रदेश के चार शहर हैं जो वाराणसी, नोएडा, आगरा और लखनऊ अगले साल जी ट्वेंटी लीडरशिप समिट के कार्यक्रम की मेजबानी करने वाले हैं। तो ये चार शहर को उसी हिसाब से एकोमोडेट किया जाना है, उसके लिए भी फंड चाहिए, तो बीस करोड़ रुपए जी ट्वेंटी के नाम से मांगा गया है। स्वामी विवेकानंद युवा अधिकारिता योजना के तहत टैबलेट और स्मार्टफोन के वितरण के लिए तीन सौ करोड़ रुपए दिया जाएगा। तो आप देख ही रहे हैं यूपी गवर्नमेंट अखिलेश यादव ने भी ये काम किया था, टैबलेट बांटा था, कंप्यूटर बांटा था, लैपटॉप दिया गया था। तो स्वामी विवेकानंद युवा अधिकारिता योजना के तहत जो टैबलेट और स्मार्टफोन के वितरण के लिए तीन सौ करोड़ रुपए राज्य सरकार ने रखा हुआ है, मतलब डिमांड किया। एक सौ पचास सरकारी आईआईटी के उन्नयन के लिए एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए। आईआईटी, हाँ, आई सॉरी आईटीआई या आईआईटी नहीं है, आईटीआई है। आईटीआई के लिए ताकि वोकेशनल कोर्स करके या टेक्निकल डिग्री कोई प्राप्त करके सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा मिले, इसलिए एक सौ पचास ऐसे आईटीआई संस्थान को आगे बढ़ाने के लिए, डेवलप करने के लिए एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए दिए जाएंगे। राज्य सरकार निधि सहित विभिन्न मदों के तहत सड़कों के निर्माण के लिए अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए से अधिक का आवंटन किया गया है। राज्य सड़क निधि सहित जो राज्य सरकार की जो अपनी सड़क है उस निधि में इतना अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए शामिल हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत योजनाओं को चलाने के लिए 1004 करोड़ रुपए की राशि निर्धारित की गई है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, आगे मैं उसका डिस्कस करूंगा अलग से, पहले यहाँ पे समझ लीजिए कि 1004 करोड़ रुपए राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत चलाने की मांग की गई है। अब 246 करोड़ रुपए नए मेडिकल कॉलेज के लिए, मेडिकल कॉलेज अगर जो नए खोलने हैं उसके लिए भी 246 करोड़ रुपए की आवश्यकता है, वो भी मांगा गया है। अस्पतालों के उन्नयन और सुदृढ़ीकरण के लिए 370 करोड़ रुपए, जो अस्पताल की जर्जर स्थिति है जहां भी, और उसको मजबूत बनाने के लिए 370 करोड़ रुपए और अतिरिक्त चाहिए। प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना के लिए 616 करोड़ रुपए अतिरिक्त और चाहिए होगा। उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2022 के तहत प्रोत्साहन राशि के लिए आवंटन किया गया। उत्तर प्रदेश आप जानते ही हैं कि जो सौर नीति है उसमें हम बहुत ही सब्सिडाइज्ड रेट में सौर ऊर्जा को या फिर बिजली क्राइसिस से निपटने के लिए हम एक ऐसा पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट बनाना चाहते हैं जो दुनिया कल होके अच्छी तरह से कंफर्टेबल होके एनवायरनमेंट अच्छा डेवलप्ड करके आ, <clears throat> किसी शहर को रखा जा सके। अब आगे आइए, नई सौर नीति 2022 के तहत सौर शहर स्थापित करने के सरकार की योजना के अनुरूप अयोध्या शहर के विकास के लिए 2.5 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। यानी दो सौर नीति जो 2022 है उसमें अयोध्या को चुना गया है और इसको दो 2.5 करोड़ रुपए का प्रावधान अयोध्या शहर के लिए किया गया है। अब जरा देखिए, इसमें सोलर सिटी के रूप में अयोध्या के विकास के लिए एक करोड़ रुपए और सौर नीति 2017 के तहत बुंदेलखंड और पूर्वांचल क्षेत्रों में ट्रांसमिशन लाइन स्थापित करने के लिए 9.08 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। तो आप समझ गए हैं, सोलर सिटी के रूप में अयोध्या का विकास किया जाएगा। अयोध्या पूरी तरह से सोलर बना दिया जाए और वहाँ के जितने भी सारे जो सार्वजनिक लाइट है वो सब सोलर सिटी सोलर से ही चले। और दूसरा बुंदेलखंड या पूर्वांचल में ट्रांसमिशन लाइन की स्थापना। नेक्स्ट है, ऊर्जा क्षेत्र में की गई अन्य मांगों में जवाहर थर्मल पावर प्रोजेक्ट की स्थापना के लिए 100 करोड़ रुपए शामिल है। जो जवाहर थर्मल पावर प्रोजेक्ट स्थापना की है उसके लिए 100 करोड़ रुपए चाहिए। 2000 मेगावाट घाटमपुर थर्मल पावर परियोजना की स्थापना के लिए 300 करोड़ रुपए। जो नई नई परियोजना हम बना रहे हैं, जो थर्मल पावर प्रोजेक्ट है, उनके लिए तो पैसा चाहिए होगा। तो ये 2000 मेगावाट घाटमपुर थर्मल पावर परियोजना है। इससे आपका कुछ फैक्ट्स लिखने के लिए रहेगा। पनकी थर्मल पावर प्रोजेक्ट की स्थापना के लिए 100 करोड़ रुपए, ये जो पनकी बनने वाला है थर्मल पावर प्रोजेक्ट उसके लिए भी 100 करोड़ रुपए। अब जरा देखिए, यूपीपीसी यूपीपीसीएल द्वारा जारी बॉन्ड पर ब्याज के भुगतान के लिए एक सौ पचास दशमलव इकहत्तर करोड़ रुपए। संस्था अगर कोई बॉन्ड जारी करती है और उस पर इंटरेस्ट अगर देती है तो उसके भी भुगतान के लिए राज्य मांग रही है। छोटे और सीमांत किसानों के फसली ऋण माफ करने के लिए 190 करोड़ रुपए की राशि निर्धारित की गई है। छोटे और सीमांत किसानों में जो ऋण माफ किया जा रहा है उसका भी ये सारा समझ रहे हैं ना, ये सब पैसा जो है जब आप बजट पढ़ेंगे तो आपको लगेगा तो ये सब सारा पैसा जो पब्लिक का पैसा है ये कैसे और कहाँ से कहाँ जाता है और किस रूप में इसको पेश किया जाता है वो आपको समझ में आएगा। तो आप भी जागरूक हो जाएंगे थोड़ा। जब आप एडमिनिस्ट्रेशन में जाएंगे तो आपको पूरी समझ रहेगी कि कहाँ पे कहाँ पैसा, कहाँ का अलॉटमेंट कैसे किया जाता है। तो ये सब अन्य प्रमुख आवंटन उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण नीति के तहत इकाइयों को छूट हे, देने हेतु तीन सौ सत्ताईस दशमलव दो करोड़ रुपए शामिल है। पीएम गति शक्ति योजना के तहत चलने के लिए रिवाइविंग फंड स्थापित करने के लिए 200 करोड़ रुपए, गांव के स्टेडियम और ओपन जिम के निर्माण के लिए 15 करोड़ रुपए, खेल परिसर, स्टेडियम, स्विमिंग पूल, छात्रावास के रख रखाव के लिए 15 करोड़ रुपए। यानी आप देख रहे हैं ओपन जिम बनाया जा रहा है या कहीं पे आप देखिए ग्राउंड डेवलप किया जा रहा है। और आज के टाइम में हम स्पोर्ट्स को बहुत ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं, तो इन सब के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर तो चाहिए भाई, तो इनके लिए 15 करोड़ रुपए हालांकि बहुत कम है, लेकिन फिर भी। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी खेलों के आयोजन के लिए 20 करोड़ रुपए, यूपी में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी भी होगा, तो हम अपनी भागीदारी एशियाड खेलों में या फिर ओलंपिक खेलों में जो पदक हमारे कम आ रहे हैं उसको हम टारगेट कर रहे हैं ताकि हमारे खिलाड़ी बहुत आगे जाएं। रुपये 650 करोड़ आवासीय और गैर आवासीय भवनों के निर्माण, वाहन, उपकरण खरीदने और अन्य मदों के लिए। तो ये 650 करोड़ आवासीय और गैर आवासीय भवनों के निर्माण, जो भी जर्जर स्थिति है या फिर नए बनने उनके उपकरण के लिए 650 करोड़ रुपए। उत्तर प्रदेश आईटी एवं स्टार्टअप नीति 2016 के प्रावधानों के तहत HCL IT city private limited Lucknow को ब्याज अनुदान प्रदान करने हेतु 31 करोड़ रुपए देने होंगे, 31 करोड़ का प्रावधान। Uttar Pradesh state data centre के विस्तार के लिए 15.32 करोड़ रुपए की मांग की गई है। ये डाटा सेंटर कहाँ बनाया गया है? तो ये ग्रेटर नोएडा में बनाया गया है। एक और पॉइंट था, पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश को लागू करने के लिए भी चाहिए। पंद्रहवें वित्त आयोग की जो सिफारिश आई है उसके लिए अतिरिक्त बजट की आवश्यकता है, छः सौ सतासी दशमलव छियासठ करोड़ रुपए चाहिए होंगे। दस जिलों में पायलट प्रो, पायलट प्रोजेक्ट के रूप में न्यायालय परिसरों के निर्माण के लिए 400 करोड़ रुपए चाहिए है।
न्यायालय परिसर जो बनाएंगे आप 10 जिलों में, उसके प्रोजेक्ट के लिए, निर्माण के लिए 400 करोड़ रुपए। इसके अलावा अपने पूरक बजट में सरकार ने नई घोषित इलेक्ट्रॉनिक वाहन नीति के तहत सब्सिडी के लिए 100 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं, जबकि 1000 नई बसों की खरीद के लिए 200 करोड़ रुपए की मांग की गई है। आप समझ ही रहे हैं, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक वाहन नीति में अगर सरकार आगे बढ़ रही है तो उसमें तो अभी इन्वेस्टमेंट है 100 करोड़ रुपए, और नई जो बस खरीद रही है 1000 जो रोडवेज बसें खरीदी जाएंगी वो 200 करोड़ रुपए की। यूपीएसआरटीसी द्वारा 1000 नई बसों के निर्माण के लिए 200 करोड़ रुपए जो पहले हमने कहा। इको टूरिज्म के लिए 20 करोड़ रुपए खर्च करने होंगे, यानी इन्वायरमेंट को देखते हुए टूरिज्म कराइए, इको टूरिज्म। यानी लखनऊ के कुकरैल क्षेत्र में कुकरैल नाइट सफारी पार्क के विकास के लिए, तो लखनऊ में एक नाइट सफारी पार्क बनने, उसके विकास के लिए भी 1 करोड़ रुपया चाहिए। तो ये नाइट सफारी यूपी में सबसे पहला बन रहा है जो कुकरेल वन क्षेत्र से संबंधित है। ये भारत का पहला नाइट सफारी पार्क स्थापित करने, ये यूपी का ही नहीं भारत का पहला नाइट सफारी पार्क है कुकरेल में। कहाँ पे है? तो ये लखनऊ के क्षेत्र में है। परियोजना के हिस्सा के रूप में यूपी सरकार लगभग 150 एकड़ में एक जियोलॉजिकल पार्क भी स्थापित करेगी। इसी परियोजना के तहत एक जियोलॉजिकल पार्क भी स्थापित की जाएगी। जियोलॉजिकल पार्क आप समझते हैं चिड़ियाघर, जिसको आप जू कह सकते हैं, उसी तरह का होता है। गाजियाबाद और अमेठी में नवीन जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना हेतु पाँच दशमलव बहत्तर करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। अटल आवास विद्यालयों की स्थापना के लिए एक सौ बहत्तर दशमलव अठहत्तर करोड़ रुपए, मुख्यमंत्री विवेकाधीन कोष के लिए 150 करोड़ रुपए, गरीब और पिछड़े वर्ग की बेटियों की शादी के लिए अतिरिक्त 75 करोड़ तथा विकलांगों को पेंशन भुगतान के लिए 333 करोड़ रुपए की मांग की गई। तो ये सब जो थोड़ा आंकड़ा है, ये जाहिर सी बात है कि आपको बहुत ज़्यादा याद तो नहीं रहेगा, लेकिन इसमें से कुछ आंकड़े को आप एक साथ लिखकर उसका कंक्लूजन फिगर दे सकते हैं। और मिशन जब भी आप लिखिए, यूपी मेंस में लिखिए या कहीं भी लिखिए, तो कॉन्साइज कर लीजिए कि हमको क्या क्या लिखना है, यानी किन किन चीज़ों पे मुख्य फोकस हमें करनी है, और तब आगे बढ़िए। समझ रहे हैं? अब आगे अब आगे चलते हैं। <clears throat> अब जरा देखिए, सूचना और प्रचार के लिए 804 करोड़ रुपए, आध्यात्मिक पर्यटन के लिए अपने प्रयास को जारी रखते हुए सरकार ने नैमिषारण्य में वेद विज्ञान केंद्र में सड़कों और सुविधाओं के विकास जैसे धार्मिक आकर्षण के आसपास के स्थानों को विकसित करने के लिए 5 करोड़ रुपए खर्च करने की योजना बनाई है। ये।
ये आध्यात्मिक पर्यटन के रूप में आप कह सकते हैं। मिर्जापुर जिले के विंध्याचल क्षेत्र में माँ विंध्यवासिनी, माँ अष्टभुजा, माँ काली मंदिरों की सुविधाओं और बुनियादी ढांचे के विकास के लिए 10 करोड़ रुपए। ये सब आप देखते चलिए और आप देख लीजिएगा कि वहाँ क्या क्या ऑर्गेनाइज करना है। महत्वपूर्ण योजनाएं उपयोग की जाने वाली शर्तें क्या क्या है उसको जरा समझते हैं। Important scheme and terms use UP global investor summit. UP global investor investor summit फरवरी में जो होने वाला है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य जनवरी 2023 में यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट आयोजित करेगा, जिसमें 10 लाख करोड़ रुपए के निवेश की आकर्षित करने का लक्ष्य है। तो लक्ष्य क्या है और मुख्य चीजें क्या क्या हैं आपको फोकस करनी चाहिए और उसके बारे में जरूर आपको बताना चाहिए। अब जरा देखिए नेक्स्ट है कि केंद्र प्रायोजित योजनाएं। इन योजनाओं को केंद्र सरकार या संघ के साथ साथ राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित किया जाता है, लेकिन राज्य सरकारों द्वारा कार्यान्वित किया जाता है। फंडिंग पैटर्न क्या होता है? अगर कोई केंद्र प्रायोजित परियोजनाएं हैं तो फंडिंग पैटर्न डिपेंड करता है कि परियोजना कौन सी है। तो 50-50 का आंकड़ा होता है या 75-25 का आंकड़ा होता है, जिसमें 75% केंद्र सरकार, 25% राज्य सरकार वहन करती है। उत्तर पूर्वी और पहाड़ी राज्यों में आमतौर पर 90-10 का रेशियो होता है, यानी 90% केंद्र सरकार, 10% राज्य सरकार, अगर ये राज्य पर्वत में है और कोई केंद्र प्रायोजित योजनाएं हैं तब। नेक्स्ट नेक्स्ट अब जरा देखिए कुछ चीजें हैं जो आपको फोकस्ड करना होगा जब बजट पास हो रहा है। तो बजट में हर फिगर को याद करने की जरूरत नहीं है, मुख्य जो मिशन है उस पर आप देखिएगा और जो अलॉटमेंट है किसी किसी को मिलाकर एक ज्वाइंट फिगर दे दीजिएगा, लिख लीजिएगा, समझ रहे हैं आप। तो अब smart city mission, smart city mission क्या है? यह केंद्रीय प्रायोजित योजना है जिसे जून 2005 में 100 शहरों को बदलने के लिए आवश्यक बुनियादी ढांचे और स्वच्छ और टिकाऊ वातावरण प्रदान करने के लिए स्मार्ट समाधान के आवेदन के माध्यम से अपने नागरिकों को जीवन की एक अच्छी गुणवत्ता प्रदान करने के लिए शुरू किया गया था। कुछ नहीं है, एक अवसंरचनाओं का विकास कर दीजिए और गुणवत्ता, उस स्मार्ट सिटी की गुणवत्ता को बढ़ा दीजिए। गुणवत्ता का मतलब होता है कि अगर आप सांस लें तो ऐसा नहीं कि आप सांस लेने से अच्छा समझें कि हम घर में बैठे रहें, बाहर न निकलें। यानी पर्यावरण को भी बहुत अच्छा करना है आपको और वहाँ की टेक्नोलॉजी को भी अच्छा करना है और मूलभूत आवश्यकताएं तो पूर्ति होनी ही चाहिए, सैनिटेशन भी बहुत अच्छा होना चाहिए। तो स्मार्ट सिटी देखने में ही लग जाता है ये स्मार्ट है। मिशन का उद्देश्य विभिन्न शहरी विकास परियोजनाओं के माध्यम से शहरों में रहने वाली भारत की आबादी की आकांक्षाओं को पूरा करना है। अब नेक्स्ट देखिए, ये जो स्मार्ट सिटी का कॉन्सेप्ट है, इसमें आप देख रहे हैं जो स्मार्ट मोबिलिटी है, स्मार्ट पीपल है, स्मार्ट लिविंग है, स्मार्ट इकोनॉमी है, स्मार्ट इन्वायरमेंट है, स्मार्ट गवर्नमेंट है। यानी हर चीज़ों को स्मार्ट बनाना होगा। स्मार्ट मोबिलिटी का मतलब है कि अगर आप व्हीकल चला रहे हैं तो ये व्हीकल क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रीफाइड होना चाहिए, पॉल्यूशन नहीं छोड़ता हो। समझ गए? आपका भी कुछ दायित्व तो बनता है कि आप क्या करें, तो आप वैसे व्हीकल्स का प्रयोग करें या फिर आप अगर रख रहे हैं अपनी गाड़ी को तो पॉल्यूशन चेक या सर्टिफिकेट लेके ही चलते रहे, जो नॉर्म्स हैं उसका पालन करें। स्मार्ट पीपल का मतलब होता है एडुकेटेड पीपल, और एजुकेशन का मतलब है प्रॉपर वास्तविकता से जीवन के वास्तविक लक्ष्यों की प्राप्ति से होते ही है। यानी सिर्फ आप सिर्फ एडुकेटेड हैं और कहीं पे भी गंदगी फैला दे रहे हैं, इसका मतलब आप स्मार्ट पीपल नहीं कहलाएंगे। स्मार्ट का मतलब स्मार्ट ही होता है। जैसे आप किसी को स्मार्ट कहते हैं तो सिर्फ चेहरे को देख के नहीं, उसकी कार्यशैली को देख के किया कीजिए, कहा कीजिए। स्मार्ट इकोनॉमी का मतलब होता है कि पर कैपिटा इनकम इस सभी लोगों का इतना अच्छा है कि सारे लोग खुश हैं, सबके चेहरे पे एक संतुष्टि का भाव दिख रहा है। स्मार्ट एनवायरनमेंट का मतलब आप समझ ही रहे हैं, पॉल्यूशन नहीं हो, स्मॉग की स्थिति नहीं हो, सांस लेने में और खुलकर जीने में बहुत मज़ा आ रहा है, लोग पर्यावरण में अपने आप को बेहतर फील कर रहे हैं। स्मार्ट गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है? स्मार्ट गवर्नमेंट का मतलब आपने जिस प्रतिनिधि को उस शहर के लिए चुना है वो बहुत ही अस्थायी प्रतिनिधि है, और जो प्रतिनिधि बना है उसे सभी लोग सहमत हैं और उनके कार्य को सपोर्ट कर रहे हैं, यानी उनका कार्य ऐसा है कि वो विकास की तरफ लेके जा रहा है। स्मार्ट लिविंग, स्मार्ट लिविंग का मतलब क्या होता है? जैसे स्मार्ट लिविंग का मतलब है एक सिविलाइज्ड पीपल बनने की कोशिश कीजिए, सिविलियन बनने की कोशिश कीजिए और जो नॉर्म्स हैं उसका पालन कीजिए, डिसिप्लिन लाइफ जीने की कोशिश कीजिए, उठना बैठना खाना पीना तौर तरीका चलना, ये सब एक डिसिप्लिन में होना चाहिए, यानी ये एक स्मार्ट सिटी का लक्षण होता है। तो आप समझ चुके होंगे कि ये स्मार्ट सिटी क्या होता है। यानी अब आइए आगे बात करते हैं कुंभ मेला। कुंभ मेला के संदर्भ में आपको मेन मेन कुछ कुछ मुख्य चीज़ों पे कुछ ज़्यादा ही फोकस करना है। जैसे मैंने आपको कहा जो समिट होने वाला है, इन्वेस्टर समिट, और उसके बाद जो स्मार्ट सिटी की बात हो रही है, या फिर कुंभ मेला होने वाला है, इन सब मेजर मेजर इश्यूज के बारे में लिखिए और कितना इसमें फंड अलॉट किया जा रहा है उसके बारे में आपको डिस्कस करना है। तो कुंभ मेला में यह मानवता की अमूर्त अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की यूनेस्को के प्रतिनिधि सूची के अंतर्गत आता है। तो कुंभ मेला आप जानते ही हैं, ये ये यूनेस्को के द्वारा विश्व विरासत में भी एक प्रतिनिधि सूची के अंतर्गत शामिल किया गया है। कुंभ मेला पृथ्वी पर तीर्थ यात्रियों का सबसे बड़ा शांतिपूर्ण जमावड़ा है, जिसके दौरान प्रतिभागी पवित्र नदी में स्नान करते हैं या डुबकी लगाते हैं। यह नासिक में गोदावरी नदी, उज्जैन में सिप्रा नदी, हरिद्वार में गंगा और प्रयाग में गंगा, यमुना और आ, के संगम और प्रयाग पौराणिक सरस्वती नदी के संगम पर होता है।
तो इलाहाबाद को जानते ही थे, गंगा यमुना सरस्वती का संगम। तो ये चार जगह पे आप जानते ही हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है। कुंभ मेला के बारे में आपको बहुत ज़्यादा विस्तार से यहाँ नहीं लिखना है, यहाँ बजट आपको देखना है। कुंभ मेला जैसा कि यह भारत के चार अलग अलग शहरों में आयोजित किया जाता है, इसमें विभिन्न सामाजिक और सांस्कृतिक गतिविधियां शामिल होती है जो इसे सांस्कृतिक रूप से वृहद त्यौहार बनाती हैं। तो इसके बारे में तो आप जानते ही हैं, थोड़ा बहुत आप लिख ही देंगे। स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के तहत सरकार ने घोषणा की थी कि वह अगले पाँच वर्षों तक हर साल अंतिम वर्ष के छात्रों को 40 लाख टैबलेट और स्मार्टफोन देंगे, जो पहले आपने फोकस किया है। लास्ट में इस बजट के मुख्य मुख्य बिंदुओं को हमको हमें थोड़ा सा विश्लेषित करना चाहिए। तो स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना आप जानते ही हैं क्या है। सरकार ने घोषणा की थी कि अगले पाँच वर्षों तक हर साल अंतिम वर्ष के छात्रों को 40 लाख टैबलेट और स्मार्टफोन देंगे, स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना। नेक्स्ट नेक्स्ट जरा देखिए आगे। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन तो आप जानते ही हैं, एनएचएम को क्या कहते हैं। 2013 में भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 2005 में लॉन्च किया गया था। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन और राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 2005 में। तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन 2013 में और राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 2005 में लॉन्च किया गया था और राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन 2013 में भी पे लॉन्च किया गया था। इसके तहत लॉन्च किया गया था। कार्यक्रम के मुख्य घटकों में ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में प्रजनन, मातृ या फिर नवजात, बाल और किशोर के स्वास्थ्य पर ध्यान दिया जाता है और R M N C H plus A और संचारी और गैर संचारी रोगों के लिए स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करना चाहिए। यानी जो संचरित रोग है, जो वायरस वायरस से संक्रमित हो जाते हैं, जो संचारी रोग है, उसके स्वास्थ्य प्रणाली को भी देखा जा रहा है। एनएचएम में लोगों की जरूरत एनएचएम में लोगों की ज़रूरतों के प्रति जवाबदेह और उत्तरदायी सम्मान, समान, सस्ती और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं तक सार्वभौमिक पहुंच की उपलब्धि की परिकल्पना की गई है। यानी सस्ती और बेहतर स्वास्थ्य सेवा सबको अवेल हो, पूरी तरह से यही है इसका जिस्ट। अब जरा देखिए इसमें जो गोल्स हैं ये आप जानते ही हैं क्या है। Reduce MMR to one per thousand, reduce IMR to twenty five per thousand, reduce TFR total fertility rate to two point one, prevention and reduction of anaemia in women aged between fifteen to forty nine। इसका मतलब है कि जो एनीमिया का रेट है महिलाओं में उसको 15 से उनचास वर्षों के बीच वाले में उसको रिड्यूस करना। Prevent and reduce mortality and morbidity from communicable non communicable injuries and emergency. तो ये जो आ, मात ये जो डेथ रेट है, मोर्टेलिटी रेट है, उसको कम करने की भी बात यहाँ पे की जा रही है। Reduce household out of pocket expenditure on total health care expenditure, reduce annual incidence and mortality from tuberculosis by half, यानी ट्यूबरक्लोसिस जिसको हम कहते हैं क्या, ट्यूबरक्लोसिस से, या फिर इसका हिंदी मतलब मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। रिड्यूस तो ट्यूबरक्लोसिस से जो मृत्यु हो रही है उसकी संख्या को हाफ करना। Reduce prevalence of lepro leprosy to one दस हजार पे एक population and incidence to zero in all district, इसको भी जीरो पर लाना। Annual malaria incidence to be one per thousand, malaria का जो इंसिडेंस हो रहा है उसको भी एक हज़ार पे एक से भी कम लाना। Less than one percent microfilaria prevalence in all district. Kala-azar elimination by two thousand fifteen, one case per ten thousand population in all blocks. ये सब गोल्स थे उस मिशन के जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये आपको और भी कई जगह पे मिल जाएगा, लेकिन इन सबको बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं करना है आपको। अब जो डिटेल करना है इस स्कीम में वो मैं आपको थोड़ा और बता दूं। पीएम आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना केंद्रीय बजट 2021-22 में घोषित किया गया था। देश के अंतिम मील में भी प्राथमिक, माध्यमिक और तृतीय देखभाल स्वास्थ्य प्रणालियों की क्षमता विकसित करना है। देश के अंतिम मील में भी प्राथमिक, माध्यमिक और तृतीय देखभाल स्वास्थ्य प्रणालियों की क्षमता विकसित करना है। देश में ही अनुसंधान, प्रशिक्षण और उपचार के लिए एक आधुनिक पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करना है। यानी देश में ही अनुसंधान, प्रशिक्षण और उपचार के लिए एक आधुनिक पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करना है। तो अगर हम किसी मेडिकल साइंस पे रिसर्च कर रहे हैं तो बहुत रिसर्च ऐसा हम इन्वायरमेंट में कर लें ताकि बहुत सारे लोगों को बाहर ना जाना पड़े और हमारे रीजनल क्षेत्र में ही, एरिया में ही उसका इलाज हो सके। वित्त पोषण लगभग चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ केंद्र प्रायोजित योजना है ये। इसका जो वित्त पोषण है ये है। अब जरा आगे आइए, उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति, जो सौर ऊर्जा नीति जिसमें अयोध्या को एक मॉडल के रूप में पेश करके आगे बढ़ाया जा रहा है, उसके बारे में थोड़ा सा हम समझ लेते हैं कि उत्तर प्रदेश की सौर ऊर्जा नीति क्या है। ये थोड़ा सा आपको बजट में करना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2022 के क्रियान्वयन के लिए उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विकास अभियान को नोडल एजेंसी नामित किया गया है। इस नीति के तहत सरकारी उपक्रमों को सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए ग्राम पंचायत एवं राजस्व भूमि एक रुपये प्रति एकड़ प्रति वर्ष की दर से दी जाएगी। अगर पंचायत चाहता है इस तरह के सौर ऊर्जा का विकास अपने पंचायत में करना तो एक रुपये के दर से प्रति एकड़ अगर वो देता है तो सरकार उसको यानी सिर्फ एक रुपये से उस पंचायत को अलॉट कर दी जाएगी। निजी क्षेत्र में सोलर पार्क की स्थापना हेतु पंद्रह हजार रुपये प्रति एकड़, अगर कोई निजी इन्वेस्टर है तो अगर वो चाहता है कि ज़मीन चाहिए, सरकारी ज़मीन चाहिए, तो एक एकड़ ज़मीन एक साल के लिए पंद्रह हज़ार रुपये पे ही उनको अलॉट की जाएगी। आप अपना डेवलपमेंट कीजिए, सोलर प्रोडक्शन कीजिए, और सोलर प्रोडक्शन करेंगे तो आपको सिर्फ इतना ही पैसा मुझे देना पड़ेगा, बदले में एक एकड़ ज़मीन, और उसके बाद भी जो स्कीम्स चल रही है उसमें का, काफ़ी आपको सब्सिडीज तो मिलता ही रहेगा। आगे देखिए, सौर ऊर्जा नीति जो है उसके बारे में राज्य सरकार ने अगले पाँच वर्षों में सौर ऊर्जा से बाईस हज़ार मेगावाट बिजली उत्पादन का लक्ष्य रखा है। तो याद रखिएगा, अगले पाँच वर्ष में ये जो फिगर है पाँच बाईस हज़ार मेगावाट बिजली के उत्पादन का लक्ष्य जो रखा है। पीएम कुसुम योजना के तहत, ये जो कुसुम योजना है पीएम प्रधानमंत्री कुसुम योजना के तहत सोलर पार्क से चौदह हजार megawatt, solar roof top residential से पैंतालीस सौ megawatt, solar roof top non residential से पंद्रह सौ मेगावाट और और दो हज़ार मेगावाट बिजली उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। तो जो पीएम कुसुम योजना है उसके तहत इतने सारे रखे गए। अब रखने का मतलब आप समझ जाइए, चौदह हज़ार मेगावाट सोलर पार्क से, सोलर रूफ टॉप रेजिडेंशियल से, अगर मान लीजिए आपका बहुत बड़ा घर है और रेजिडेंशियल एरिया है, और रेजिडेंशियल एरिया में भी बहुत सारे टावर बनाए गए हैं, जैसे आप नोएडा में देखिए, आप दिल्ली के एरिया एनसीआर में देखिए, या फिर कोई बहुत बड़ा नगरीय क्षेत्र है, उसका जो ऊपर वाला टॉप एरिया है अगर खाली है और कोई इस तरह का प्रोजेक्ट लॉन्च करना चाहता है तो कर सकते हैं। उसका भी मिशन है कि आप इतना <clears throat> प्रोडक्शन करेंगे। Solar staff non residential, non <coughs> एक तो हो गया नॉन रेजिडेंशियल, एक रेजिडेंशियल एरिया से, तो एक हो सकता है कि कॉमर्शियल हो कॉम्प्लेक्स, या हो सकता है सरकारी आवास हो, या फिर हो सकता है कि सरकार का कोई वैसा आ, बिल्डिंग हो। तो 1500 मेगावाट और 2000 मेगावाट बिजली का उत्पादन लक्ष्य रखा गया है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के कैबिनेट ने निजी घरों में नेट मीटरिंग सिस्टम के साथ ग्रिड कनेक्शन सोलर सिस्टम की स्थापना के लिए केंद्रीय वित्त सहायता को भी मंजूरी दी है। इसके अलावा राज्य सरकार ने पंद्रह हजार रुपये प्रति किलोवाट, अधिकतम तीस हजार रुपये प्रति उपभोक्ता अनुदान की अनुमति दी गई है। ये जो है एक तरह का अनुदान कह सकते हैं या फिर सब्सिडी कह सकते हैं। ये क्या है ये तो अब देखिए क्या है, सरकारी और शैक्षणिक संस्थानों के भवनों पर नेट मीटरिंग के साथ सोलर रूफटॉप की अनुमति दी गई है। यानी कोई भी शिक्षण संस्थान है, अगर सरकारी आवास के रूप में है या सरकारी है भवन पर नेट मीटरिंग के साथ सोलर रूफटॉप, यानी उसके ऊपर आप अपना सोलर पैनल लगा सकते हैं। पीएम कुसुम योजना के तहत किसानों के लिए सब्सिडी का भी प्रावधान है। अगर किसान ऐसा चाहता है कि हम सोलर पैनल लगाएं तो उसको भारी मात्रा में सब्सिडी दिया जाएगा। मंत्री परिषद ने सौर ऊर्जा इकाई स्थापित करने के लिए खरीदी या लीज पर ली गई भूमि पर देय स्टाम्प शुल्क में दस प्रतिशत की छूट के साथ साथ बिजली शुल्क में दस प्रतिशत की छूट देने की प्रभा की भी मंजूरी दी है। तो ये जो मंत्रिपरिषद है ना, सौर ऊर्जा इकाई स्थापित करने के लिए या खरीदी या लीज की गई जमीन पर देय स्टाम्प शुल्क में, यानी आप लीज पे लेते हैं अगर, तो दो तरह से होता है, एक तो आप ज़मीन खरीदते हैं, एक लीज पे लेते हैं। तो खरीदते हैं तब भी आप स्टाम्प ड्यूटी देते हैं रजिस्ट्री का, और नहीं खरीदते हैं अगर आप लीज पे भी लेते हैं तब भी स्टाम्प ड्यूटी लगता है, उसमें दस प्रतिशत का आपको छूट मिलेगा। प्रदूषण नियंत्रण नियमों के तहत सौर संयंत्रों को पर्यावरण मंजूरी, ग्रिड से जुड़ी सौर पीवी परियोजनाओं को सहमति और स्थापना संचालन के लिए एनओसी प्राप्त करने से छूट का निर्णय लिया गया है। तो ये पॉल्यूशन सर्टिफिकेट क्या तो मिलेगा उन्हें, तो ये पहले ही बता दिया गया है कि इन सब चीज़ों से आपको छूट दिया जाएगा। अब जरा देखिए, इस नीति के क्रियान्वयन हेतु उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विकास अभिकरण को नोडल अभिकरण नामित किया गया है। तो UPNEDA इस नीति के क्रियान्वयन हेतु उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विकास अभिकरण, यानी इसके लिए Uttar Pradesh new and renewable energy development agency, इसको सर्वोच्च संस्था के रूप में एक नोडल एजेंसी या अभिकरण माना गया। इस नीति के अनुसार पाँच मेगावाट या इससे अधिक क्षमता के स्टोरेज सिस्टम वाले सोलर पार्कों को ढाई करोड़ रुपए प्रति मेगावाट की दर से सब्सिडी भी मिलेगी। यानी अगर आप इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और पाँच मेगावाट से ज़्यादा किसी क्षेत्र में ग्रिड बना के उत्पादन कर रहे हैं तो आपको अढ़ाई करोड़ रुपए प्रति मेगावाट की दर से सब्सिडी भी मिल जाएगी। समझिए कितना गवर्नमेंट आपको आगे बढ़ाने की सोच रही है, समझ रहे हैं ना। इस नीति के तहत अयोध्या शहर को मॉडल सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। समझ ही रहे हैं, सोलर सिटी अयोध्या को बनाया जा रहा है। इसके अलावा राज्य के सोलह नगर निगमों और नोएडा को भी सौर शहरों के रूप में विकसित करने की बात की जा रही है। तो इसके अलावा सोलह नगर निगम है जिसमें नोएडा भी शामिल है। तो सोलर सिटी बनाने का लक्ष्य भी इसमें शामिल है, कई सारे सोलह हैं उसमें शामिल। इसके तहत संबंधित शहर की पारंपरिक ऊर्जा की अनुमानित कुल मांग का कम से कम दस प्रतिशत शहर क्षेत्र में स्थापित और ऊर्जा संयंत्रों से पूरा किया जाएगा। इसके तहत संबंधित शहर की प्रारंभिक ऊर्जा की अनुमानित कुल मांग का कम से कम दस प्रतिशत शहर क्षेत्र में स्थापित ऊर्जा संयंत्रों से, मतलब इसी तरह के सौर ऊर्जा से दस प्रतिशत पूरा किया जाएगा। इसके लिए नगर निगम क्षेत्र की दो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार सरकार द्वारा नगर निगमों नोएडा शहर को सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए प्रति व्यक्ति सौ रुपये की दर से वित्तीय सहायता दी जाएगी। यानी इतना ज़्यादा प्रावधान निगम, नगर निगम क्षेत्र के व्यक्तियों के लिए प्रति व्यक्ति सौ सौ रुपये की दर से।
अब सौर ऊर्जा संयंत्रों के रख रखाव के लिए अतिरिक्त श्रम शक्ति सृजित की जाएगी। इसके लिए तीस हजार युवाओं को सौर ऊर्जा संयंत्रों के रख रखाव का प्रशिक्षण दिया जाएगा और उनका नाम सूर्य मित्र रखा जाएगा। ऐसा समझिए कि अगर सोलर एनर्जी का एक हब बनाते हैं आप, या कहीं लगाते हैं, या अयोध्या को ही बनाते हैं, नोएडा को ही बनाते हैं, तो जहाँ पैनल आप लगाए हैं उसका टेक्नीशियन भी तो चाहिए, तो उसे हम सौर्य मित्र कहेंगे, जो फोटोवोल्टिक प्लेट्स को देखेगा, उसके रिचार्जेबल बैटरी को देखेगा। तो ये क्या है, सौर्य मित्र कहा जाएगा। Thermal power project, Jawaharpur Jawaharpur super thermal power station Bharat के उत्तर प्रदेश के एटा जिले में निर्माणाधीन है। 1.32 गीगावाट कोयला आधारित बिजली परियोजना है। सुपर थर्मल पावर समझ रहे हैं, सुपर थर्मल पावर जो होता है वो मिनिमम कैपेसिटी होती है उसका 4000 मेगावाट, और ये 1.32 गीगावाट गीगावाट की बात कर रहा है जो थर्मल पावर परियोजना है, जवाहरपुर एटा जिले में है। Naveli Uttar Pradesh power limited Ghatampur thermal power project Uttar Pradesh के कानपुर जिले के घाटमपुर में स्थित एक आगामी कोयला आधारित थर्मल पावर प्लांट है, जिसके लिए आवंटन हमने पहले ही आपको बता दिया है, इन दोनों का आवंटन कितना किया गया है। Panki thermal power station Uttar Pradesh में एक सेवानिवृत्त दो दो सौ दस मेगावाट कोयला आधारित बिजली स्टेशन है और इसके जीर्णोद्धार के लिए, यानी ये पुराना था, फिर से इसको हम रिकंस्ट्रक्ट कर रहे हैं और इसको मॉडिफाइड करके आधुनिक बनाने की बात की गई है और उसमें बजट अलॉट किया गया है जो पहले हम डिस्कस कर चुके हैं। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण नीति 2020 मुख्य बिंदु क्या है? इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति में, यानी Uttar Pradesh electronic manufacturing policy 2020 है क्या मुख्य बिंदु, उस पर देखिए क्या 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 हो सकता है। भारत में निर्मित सभी मोबाइल फोन का 60% अधिक हिस्सा उत्तर प्रदेश में है। ये आप जानते होंगे कि भारत में जितना भी मोबाइल फोन चल रहा है उसकी मैन्युफैक्चरिंग का 60% हिस्सा तो केवल उत्तर प्रदेश ही तैयार कर रहा है। यमुना एक्सप्रेसवे नोएडा, ग्रेटर नोएडा भी कई देशों से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को आकर्षित करने वाले उभरते मोबाइल विनिर्माण केंद्रों में से एक के रूप में स्थापित किया गया। तो नोएडा के इस तरह के काम के लिए जो इन्वेस्टमेंट आ रहा है, क्योंकि यहाँ का स्मार्ट सिटी के रूप में आप देखेंगे कि नोएडा उभर रहा है, ग्रेटर नोएडा का क्षेत्र, ये सब स्मार्ट सिटी के रूप में, तो ये बाहर के इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट भी कर रहा है। तो इस इन्वेस्टमेंट को मैक्सिमम इसी फील्ड में लगाया जाना चाहिए, सूचना प्रौद्योगिकी में लगाया जाना चाहिए। ओइंग फॉर फॉरेन इन्वेस्टर्स, ये उसी का है जो सबमिट है, उसके बारे में बात कर रहा है। पीएम नीति गति शक्ति योजना, सारी योजनाओं को यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ जिसके लिए आवंटन पहले किया गया है। ये हल्का हल्का सा आप इसको समझ जाइए ताकि आपको आगे समझने में यानी आपको लिखने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो जो मेजर मेजर जो प्लान या मिशन हमने आपको यहाँ डिस्कस किया है उसके लिए जितने आवंटन किए गए हैं वो मोर और लेस फिगर थोड़ा बहुत आपको याद रहना चाहिए। स्वास्थ्य मिशन है या सबमिट जो कर रहे हैं या फिर कुंभ मेला है या फिर जो भी मोटा मोटी जो योजनाएं सरकार चला रही है। पीएम गति शक्ति योजना क्या है भाई? पीएम गति शक्ति योजना उद्देश्य क्या है? जमीन पर काम में तेजी लाना, लागत बचाना, रोजगार सृजित करना। ध्यान देने के साथ साथ अगले चार वर्षों में बुनियादी ढांचा परियोजनाओं की एकीकृत योजना और कार्यान्वयन सुनिश्चित करना। पीएम गति शक्ति योजना, गति शक्ति योजना 2019 में शुरू की गई थी, 110 लाख करोड़ रुपए की राष्ट्रीय अवसंरचनाओं पाइपलाइन को समाहित करके। रसद लागत में कटौती के अलावा योजना का उद्देश्य कार्गो हैंडलिंग क्षमता में वृद्धि करना, व्यापार को बढ़ावा देने के लिए बंदरगाहों पर टर्न अराउंड समय को कम करना भी है। इसका उद्देश्य ग्यारह औद्योगिक गलियारे और दो नए रक्षा गलियारे, एक तमिलनाडु में और दूसरा उत्तर प्रदेश में। सभी गांवों में फोर जी कनेक्टिविटी का विस्तार करना एक अन्य उद्देश्य है। गैस पाइपलाइन नेटवर्क में सत्रह हजार किलोमीटर जोड़ने की योजना है। तो ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है उसको गति देने की बात इसमें की गई है, चाहे पाइपलाइन से संबंधित कोई भी चीजें हो या फिर कार्गो क्षमता निर्माण की बात हो या फिर बंदरगाह पे टर्न टर्न अराउंड समय को कम करने की बात हो, ये सब जितने भी हैं सब अवसंरचनाओं के विकास से संबंधित है। और ऐसा विकास नहीं कि पांच साल में हो, ये त्वरित हो, यानी इसका मतलब है पीएम गति शक्ति योजना। जल्दी जल्दी कीजिए, निपटाइए इनको। 2024-25 के लिए सरकार द्वारा निर्धारित महत्वाकांक्षी लक्ष्यों को पूरा करने में मदद करेगा, जिसमें राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क की लंबाई को 2 लाख किलोमीटर तक बढ़ाना, राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क की लंबाई को 2 लाख किलोमीटर तक बढ़ाना, 200 से अधिक नए हवाई अड्डे, हेलीपोर्ट और जल हवाई अड्डों का निर्माण शामिल है। यानी ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है जो नए हम बात कर रहे हैं कि 2 लाख किलोमीटर तक एनएच का निर्माण हो जाए, 200 से अधिक हवाई अड्डे हम अभी बन जाए। अभी इंटरनेशनल हवाई हवाई अड्डा हमारे यहाँ कितना है, मैक्सिमम 27 या 28 होंगे, 29 तक गए हैं या 30 तक गए, लेकिन इसमें बात की जा रही है 200 से अधिक हवाई अड्डा बनाया जाए। और जाहिर सी बात है कि लोगों का जो पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा तो वो लोग जरूर हवाई अड्डों की तरफ उन्मुख हो जाएंगे, रेलवे स्टेशन पे भीड़ कम होगा और लोग बढ़ जाएंगे, परिवहन के कई कई साधनों का उपयोग करना शुरू कर देंगे। तो ये तो होता ही है। <clears throat> अब आइए नेक्स्ट, खेलो इंडिया यूथ, जो अभी बात किया था खेलो इंडिया यूथ के बारे में, उसके बारे में थोड़ा संक्षेप में आपको बताना है। यह युवा छात्रों को विभिन्न खेल आयोजनों में भाग लेने और उन्हें खेलने के लिए प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से शुरू किया गया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के पहले संस्करण का उद्घाटन प्रधानमंत्री ने 31 जनवरी 2018 को किया था। तो याद रखिएगा कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स, इसका उद्घाटन कब हुआ था? 31 जनवरी 2018 को किया गया था। वर्ष 2019 में खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का नाम बदलकर खेलो इंडिया यूथ गेम्स किया गया था। तो ये भी आप याद रखिएगा, 2019 में खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का नाम बदल दिया गया था, यूथ गेम्स कर दिया गया था। समझ रहे हैं? नेक्स्ट है।
H C L I I T city private limited Lucknow. H C L एक भारतीय बहुराष्ट्र बहुराष्ट्रीय IT सेवा कंपनी है। लखनऊ में एक महत्वाकांक्षी 100 एकड़ IT city स्थापित कर रही है। तो ये एच सी एल जो है IT city private limited Lucknow में स्थापित हो रहा है। उत्तर प्रदेश सूचना प्रौद्योगिकी और स्टार्टअप नीति, ये देखिए जो विश्व इंडिया केंद्रीय स्तर पे और राज्य स्तर पे। उत्तर प्रदेश सूचना प्रौद्योगिकी और स्टार्टअप नीति 2016 में स्टार्टअप इंडिया पहल का हिस्सा है जो शुरू किया गया था प्रधानमंत्री के द्वारा। नीति का उद्देश्य परिवर्तन के एक महान अग्रदूत के रूप में प्रौद्योगिकी क्षेत्र की क्षमता का दोहन करना, रोजगार सृजन करना, नवाचार और समग्र सामाजिक आर्थिक विकास के लाभों का लाभ उठाना, ये सब इस नीति का आधार है। Uttar Pradesh state data centre, ये क्या है भाई? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में ग्रेटर नोएडा में योट्टा डी वन, भारत का दूसरा और उत्तर प्रदेश उत्तर भारत का पहला हाइपर स्केल डेटा सेंटर का उद्घाटन किया है। तो एक बहुत बड़ा यानी डाटा हब सेंटर का निर्माण किया जा रहा है। ऐसे समझिए कि यह IT sector का एक बहुत बड़ा हब बनने वाला है। आपका कौन सा क्षेत्र? तो ये ग्रेटर नोएडा का क्षेत्र है। भारत का दूसरा और उत्तर भारत का पहला हाइपर स्केल डेटा सेंटर होगा। योटा डी वन वर्तमान में greater Noida data centre park में बनाए जा रहे सिक्स डेटा सेंटर भवनों में से एक पहला है। तो पहला डेटा सेंटर लगभग 1500 करोड़ रुपए के निवेश के साथ केवल 20 महीनों में चालू हो गया था। Hyper scale data centre Yotta infrastructure द्वारा विकसित किया गया था। हीरा नंदिनी समूह की एक शाखा है। ये सब फैक्चुअल रूप में आपको लिखना है। नेक्स्ट, यूपी डाटा सेंटर नीति 2021 क्या है, इसको भी थोड़ा सा आप देख लीजिए। इस नीति के तहत राज्य भर में भीतरी इलाकों में कम दक्षता वाले डेटा केंद्र स्थापित करने की योजना बना रहा है। नीति अगले पांच वर्षों में तीस हजार करोड़ रुपए प्राप्त करने के लिए निजी क्षेत्र के निवेश को आकर्षित करेगा। यानी अगले पांच वर्ष में तीस हजार करोड़ रुपए प्राप्त करने के लिए निजी क्षेत्र के निवेश को आकर्षित करेगा। तो ये एक डेटा केंद्र स्थापित करने की बात है जो विभिन्न सेक्टरों के डाटा को एक जगह कलेक्ट करने की बात हो रही है। यूपी यूपी के डेटा सेंटर परियोजनाओं में Hiranandani group, Adani group, NTT Japan और वेव वर्क समेत अन्य शामिल है। डेटा सेंटर एक ऐसी सुविधा है जिसमें सूचनाओं और अनुप्रयोगों को संग्रहित करने, संसाधित करने और प्रसारित करने के लिए साझा सूचना प्रौद्योगिकी गतिविधियों और उपकरण होते हैं। यानी ये डेटा सेंटर किसी भी तरह का डाटा आपको देगा जो आईटी से संबंधित है, साझा सूचना ये सरकार को भी और वैसी संस्थाओं को भी प्रोवाइड करता है जिसके लिए यह उपयोगी होता है। Next, Uttar Pradesh electronic vehicle manufacturing and mobility policy 2022। देखिए इलेक्ट्रॉनिक ये सब जो मेन चीज है ना, ये आपको दो दो तीन तीन लाइन में लिखना चाहिए। अगर उत्तर प्रदेश के उपलब्धि या विकास के बारे में चर्चा पूछी जाए तो आप इन सब में इसको डाल सकते हैं। सिर्फ बजट या supplementary budget के ही साथ इसको नहीं जोड़ें, अलग से भी पूछा जा सकता है इसको मेंस के रूप में।
Uttar Pradesh electric vehicle manufacturing and mobility policy 2022 का क्या है पॉलिसी? यूपी सरकार राज्य में खरीदे और पंजीकृत किसी भी इलेक्ट्रिक वाहन के लिए, किसी भी इलेक्ट्रिक राज्य में खरीदे और पंजीकृत किसी भी इलेक्ट्रिक वाहन के लिए पंजीकरण शुल्क और रोड टैक्स की पूरी छूट देती है। अगर इलेक्ट्रिक वाहन आप लेते हैं तो पंजीकरण शुल्क और रोड टैक्स पूरा छूट है, यानी आपके लिए एक बहुत अच्छा चीज़ है कि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स खरीद लीजिए, रोड टैक्स से बच जाइए और जो पंजीकरण है उससे भी बच जाइए, वो कोई टैक्स नहीं लगेगा। यह लाभ उस दिन मिलेगा जब राज्य सरकार औपचारिक रूप से नई ईवी नीति पर अधिसूचना जारी करेगी। यदि कोई तीन साल बाद ईवी खरीदने की योजना बना रहा है तो राज्य सरकार राज्य में निर्मित ईवी खरीदने वाले किसी व्यक्ति के लिए इन दोनों का माफ कर देगी। तो अगर आप उस राज्य में खरीद रहे हैं तो ये दोनों ही माफ हो जाएगा। ईवी विनिर्माण के लिए वैश्विक केंद्र बनने के लिए तीस हजार करोड़ रुपए से अधिक के निवेश की राज्य सरकार की पहल के अनुरूप दो साल के बाद के लाभ का है। अब ये लाभ तब मिलेगा जब ये निवेश वैश्विक केंद्र बनने के बाद तीस हजार करोड़ रुपए से अधिक का निवेश राज्य सरकार को मिल जाएगा तब। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट देखिए, यूपी सरकार किसी विशेष ईवी पर एक्स शोरूम लागत माइनस जीएसटी पर पांच हजार तक की सब्सिडी की पेशकश करेगा। यानी जो एक्स शोरूम प्राइस है वो लागत माइनस पांच हजार माइनस जीएसटी, जीएसटी भी आप पे आपको नहीं लगेगा और उस पर भी फिर पांच हजार रुपया सब्सिडी भी पेश कर देगा। यानी जीएसटी तो आपको लगेगा नहीं, एक्स शोरूम प्राइस पर जो लागत है माइनस जीएसटी कर देगा। अब बजट आवंटन के अनुसार लगभग दो लाख इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहन खरीदारों को प्रोत्साहन से लाभ मिलेगा। तो अगर यूपी में आप अगर पहले दो लाख व्यक्तियों में शामिल हैं जो इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहन खरीद रहे हैं तो उनको तो प्रोत्साहन मिलेगा और मुझे लगता है कि ये अचीवमेंट्स बहुत जल्दी हो जाएगा। राज्य की ईवी नीति का उद्देश्य सार्वजनिक परिवहन को इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बढ़ावा देने की पेशकश के साथ बदलना। ये सब आप जो देख रहे हैं ना, ये पूरा यूपी को और 16 सिटी को स्मार्ट सिटी के रूप में तब्दील होने की ही बात और चर्चा हो रही है। यानी ये सब जो वाहन नीति आ रही है, स्मार्ट सिटी का प्रोविजन आ रहा है, या एक्सपो किया जा रहा है या फिर सबमिट किया जा रहा है, ये सब क्या है, और संरचनाओं को बहुत अच्छा करने की बात हो रही है, समझ रहे हैं? तो बहुत अच्छा डेवलपमेंट की बात हो रही है। तो ईवी नीति के अन्य वाणिज्य इलेक्ट्रिक बसों पर 20 लाख रुपए तक की सब्सिडी प्रदान करेगा। ये जो पॉलिसी है ये वाहनों के अलावा इलेक्ट्रिक बस अगर कोई लेता है तो 20 लाख रुपए तक का सब्सिडी उसको मिलता है। राज्य सरकार ने एक नई इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने के लिए सब्सिडी राशि के रूप में 80 करोड़ रुपए अलग रखे हुए हैं, यानी इसके लिए फंड अलॉटमेंट अलग किया गया है। अन्य इलेक्ट्रिक वाणिज्यिक वाहनों को एक लाख रुपए तक की प्रोत्साहन राशि, अगर आप कार खरीदते हैं तो एक लाख रुपए तक की आपको प्रोत्साहन राशि दी जाएगी अलग से।
अब थोड़ा सा आप देखते हैं अटल आवासीय विद्यालय क्या है। उत्तर प्रदेश सरकार राज्य में अटल आवासीय विद्यालयों की स्थापना करेगी, जहां वंचित बच्चों को गुणवत्तापूर्ण निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाएगी। 18 संभागों में कुल 18 स्कूल खोले जाएंगे और लाभार्थी मजदूरों और किसानों के बच्चे होंगे। यानी वह बच्चे इसमें शामिल किए जाते हैं जिनको रिसोर्सेस नहीं है पढ़ने का, चाहे वो मजदूर के बच्चे हों, किसान के बच्चे हों, और उनको बहुत क्वालिटी के साथ पढ़ाया जाएगा और वो भी निःशुल्क पढ़ाया जाएगा। तो ये अटल आवासीय विद्यालय योजना है। श्रमिकों, कारीगरों और गरीब बच्चों के लिए गुणवा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा निःशुल्क उपलब्ध कराने के लिए सभी संभागों में अटल आवासीय विद्यालयों का निर्माण किया जाएगा। चालू वित्त वर्ष में पॉलिसियों के लिए 270 करोड़ रुपया आवंटित किए गए। कक्षा 6 से 12 तक के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा प्रदान की गई है। तो ये सब अटल आवासीय विद्यालय की योजना है। इसके बाद आप कंक्लूड कर सकते हैं और ये जितने भी टॉपिक्स हमने आपको बताए हैं ये बारीकी से बताए गए हैं और इसको आपको पीडीएफ फॉर्म में भी आपको अवेल कराया जाएगा, ताकि आप इस पर एक बार कॉन्साइज होके चर्चा कर लें, लिख लें, राइटिंग स्किल डेवलप कर लें। आशा करते हैं कि आपका मेंस का एग्जाम बहुत अच्छा जाए। धन्यवाद।